तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Samrat Academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे class10th के साइंस के कुछ ऐसे पॉइंट के बारे में जैसा कि आप लोग जानते नहीं है, ठीक है। आप लोग सोचते हैं कि आपके साथ का ही स्टूडेंट अगर आपसे आपके साथ ही पढ़ता हो, जो आप पढ़ते हो वही पढ़ता है, आप सोचते हैं कि आपसे ज़्यादा नंबर कैसे ला दिया है, ठीक है। तो देखिए वो ज़्यादा नंबर कैसे लाते हैं स्टूडेंट, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए साइंस का जो भी आपको पढ़ाएगा तो फिजिक्स पढ़ाएगा, केमिस्ट्री पढ़ाएगा, बायो पढ़ाएगा, ठीक है। लेकिन साइंस में आपका लास्ट का दो चैप्टर पर्यावरण का होता है, ठीक है। और पर्यावरण में पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, पंद्रह अंक का, पंद्रह अंक का प्रश्न पूछा जाता है पर्यावरण से, ठीक है। तो यह पंद्रह अंक कहीं ना कहीं आप तैयार नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और वो बंदा जो आपके साथ रहता है वो तैयार कर लेता है, जो कि आपसे ज़्यादा नंबर ला देता है, ठीक है। तो इस वीडियो में आपका पंद्रह नंबर क्लियर हो जाएगा, क्योंकि दोनों चैप्टर के मैंने बहुविकल्पीय, अति लघु उत्तरीय, प्रति लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सभी डिस्कस करूंगा और इस वीडियो से आपका पंद्रह नंबर बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए पहले हम पर्यावरण के बहुविकल्पीय प्रश्न को देखते हैं, और जो कि 2021 board exam के लिए बहुत ही अनिवार्य, हर साल मतलब पंद्रह अंक का पूछा जाता है, ठीक है। बस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद कर लेंगे तो हो जाएगा आप लोगों का काम। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टूडेंट हम बहुविकल्पीय प्रश्न को देखते हैं, और बहुविकल्पीय प्रश्न के बाद हम लोग फिर अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न, फिर दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखेंगे। देखिए पहला प्रश्न आ गया आपकी स्क्रीन पे, इन सभी को एकदम रट्टा मार लेना क्योंकि इस वीडियो से पंद्रह अंक आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो लाइक तो बनते हैं इस वीडियो पे। चलिए प्रश्न पहला कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन से समूहों में केवल जैव निम्नीकरणीय पदार्थ नहीं है। इस चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा समूह है जो कि जैव निम्नीकरणीय पदार्थ नहीं है। जैसा कि ऑप्शन आप देखिए, घास, पुष्प एवं चमड़ा, दूसरा है घास, लकड़ी एवं प्लास्टिक, और तीसरा है फलों के छिलके, केक और नींबू का रस, और ऑप्शन डी केक, लकड़ी एवं घास। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग बताइए, पढ़े हैं आप लोग पर्यावरण तो आप लोग जानते होंगे कि इसमें से कौन सा ऐसा समूह है कि जो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ नहीं है, ठीक है। चलिए आप लोग अपना आंसर, तो चलिए स्टूडेंट अपना आंसर आप लोग चूज कर लीजिए, बताइए कौन सा आंसर आप लोगों का सही होगा, ठीक है। चलिए मैं आप लोग का आंसर बता देता हूँ कि सही कौन सा आंसर होगा। तो ऑप्शन बी जो आपको दिखाई दे रहा है, ऑप्शन बी इसलिए जैव निम्नीकरणीय पदार्थ नहीं है क्योंकि इसमें से जो प्लास्टिक आपका है, जो प्लास्टिक, यह प्लास्टिक आपका अजैवनिम्नीकृत पदार्थ होता है, ठीक है, अजैवनीकृत पदार्थ होता है, इसलिए यह जैवनीकरण पदार्थ नहीं हो सकता, ठीक है। तो इस समूह में यह प्लास्टिक आ गया है, इसलिए जैवनीकरण पदार्थ नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो ऑप्शन बी इसे एकदम रट्टा मार लीजिए, इसे एकदम दिमाग में बैठा लीजिए क्योंकि पर्यावरण से फिक्स है कि आएगा आप लोगों से, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पहला अगर क्लियर हो गया है तो प्रश्न नंबर दूसरे की ओर बढ़ चलते हैं। आप प्रश्न नंबर दूसरा देखिए कितना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है।
कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? निम्नलिखित में से कौन से पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? और ऑप्शन ए है कि बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला ले जाना, और ऑप्शन बी है कि कार्य समाप्त हो जाने पर लाइट या बल्ब तथा पंखे का स्विच बंद कर देना, और ऑप्शन सी है कि माँ द्वारा स्कूटर से विद्यालय छोड़ने के बजाय तुम्हारे विद्यालय तक पैदल जाना, और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो स्टूडेंट आपको बताना है कि इनमें से कौन सा पर्यावरण के मित्र व्यवहार कहलाते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग जाते हैं कि पर्यावरण के मित्र व्यवहार आपके बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़ा थैला ले जाना भी अनिवार्य है, ठीक है, और कार्य समाप्त हो जाने पर लाइट बल्ब तथा पंखे का स्विच बंद करना भी ये भी अनिवार्य है, और माँ द्वारा स्कूटर से विद्यालय छोड़ने के बजाय तुम्हारे विद्यालय तक पैदल ले जाना ये भी पर्यावरण का एक मित्र व्यवहार है, इसलिए उपयुक्त सभी, मतलब ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करूंगा सबको याद कर लेना। 15 नंबर 1% आपको इधर उधर नहीं जाएगा, ठीक है, 15 नंबर ठोस बन जाएगा आप लोगों का साइंस में। तो चलिए स्टूडेंट, और क्वेश्चन नंबर दूसरा अगर क्लियर है तो क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए प्रश्न नंबर तीसरा आपकी स्क्रीन पे आ गया और प्रश्न नंबर तीसरा आपसे क्या कह रहा है, तो प्रश्न नंबर तीसरा स्टूडेंट आपसे ये बोल रहा है कि निम्न में से कौन सा क्षयशील संसाधन है। आपको बताना है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा क्षयशील संसाधन है, ठीक है। बताइए, कोयला है कि जल की सौर ऊर्जा की पादप, ठीक है। चलिए स्टूडेंट आप बताइए कि क्या है, इसमें से कौन सा क्षयशील संसाधन है। तो आप लोग आंसर अपना चूज कर लिए होंगे, मैं इसका सही आंसर आप लोग बताता हूँ। जो कोयला है, ऑप्शन है, जो कोयला है यह क्षयशील संसाधन है, क्योंकि यह सीमित मात्रा में उपस्थित होता है, क्योंकि यह क्या होता है, सीमित मात्रा में उपस्थित है, इसलिए जो कोयला है यह क्षयशील संसाधन होता है। तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को इस प्रश्न में, ठीक है, आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तीसरा अगर आप लोगों को क्लियर हो तो प्रश्न नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं। और प्रश्न नंबर चौथा देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न नंबर चौथा दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गंगा को प्रदूषित करने वाले कारक हैं, गंगा को प्रदूषित करने वाले कारक हैं। ऑप्शन ए कीटनाशक, ऑप्शन बी रसायन, और ऑप्शन सी कचरा वाहिक मल, कि ऑप्शन डी ए सभी। तो चलिए स्टूडेंट आप बताइए कि गंगा अगर प्रदूषित हो रही है तो कहीं ना कहीं आपका कीटनाशक भी इसका दोषी है, रसायन भी, और कचरा वाहिक मल भी है, तो इस तीनों है, तो इसलिए हम क्या मार देंगे, इसका ऑप्शन नंबर डी मार देंगे, क्योंकि गंगा को प्रदूषित करने के लिए तीनों होते हैं, ठीक है, ये तीनों के कारण गंगा प्रदूषित हो रही है, तो इसलिए ऑप्शन डी मारेंगे ये सभी, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर चौथा आपको क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को क्वेश्चन नंबर चौथे में। और इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर। और क्वेश्चन नंबर पाँचवा बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा कि अमृता देवी विश्नोई हैं, अमृता देवी विश्नोई हैं। ऑप्शन ए वन संरक्षक, ऑप्शन बी जलीय तंतु संरक्षक, ऑप्शन सी सामाजिक कार्यकर्ता, और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग बताइए तो जैसा कि आप लोग जान गए होंगे कि इसका कौन सा आंसर आप लोगों का सही होगा। मैं इसका करेक्ट आंसर बताता हूँ कि जो अमृता देवी विश्नोई हैं वो क्या है, वन संरक्षक। क्या है, वन संरक्षक है, क्योंकि अमृता देवी विश्नोई वन संरक्षक हैं। उन्होंने 1731 ईस्वी में वनों की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी थी। कितने, सन 1931 ईस्वी में, ठीक है, 1931 ईस्वी में वनों रक्षा के लिए अपने प्राणों की क्या दी थी, आहुति उन्होंने दिया था, ठीक है। तो इसलिए वन रक्षक से संबंध है अमृता देवी का, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उम्मीद उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अब तक मैंने पांच टोटल क्वेश्चन आप लोगों से बात कर दिया, पांच टोटल क्वेश्चन बात कर दिया बहुविकल्पीय। इससे अलावा एक क्वेश्चन नहीं अगर बहुविकल्पीय में आपसे पूछता है तो, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्न के बारे में, ठीक है। तो हम लोग अति लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे। चलिए स्टूडेंट देखिए आपकी स्क्रीन पे आ गया है अति लघुत्तरीय प्रश्न, ठीक है। अब हम देखेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो चलिए देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जैसा कि दिखाई दे रहा है कि वाहित मल शोधन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाहित मल शोधन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो आप हेडिंग डालेंगे उत्तर में पहला कि वाहित मल उपचार, वाहित मल उपचार हेडिंग डालेंगे और इसमें आप लिखेंगे कि महानगरों के वाहित मल को नदियों या जल स्रोतों में डालने से पूर्व तथा पुनः उपयोग में लाने से पहले वाहित मल उपचार संयंत्र एसटीपी में उपचारित किया जाता है। यहाँ विभिन्न भौतिक जैसे निस्यंदन, अवसादन, अभिकेंद्रण तथा जैविक सूक्ष्मजीवीय अपघटन विधियों द्वारा वाहित मल उपचार किया जाता है। इस कार्य हेतु यहाँ अनेक विशाल टैंक या कक्ष बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार आप क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे board exam में, ठीक है। वाहित मल शोधन पर संक्षिप्त टिप्पणी देगा आपको लिखने के लिए। तो इस तरह वाहित मल उपचार हेडिंग डाल के आप अच्छे तरह से एक्सप्लेन करके लिखेंगे आप, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ पहला क्वेश्चन आपने नोट करके और याद करके जाना है। 15 नंबर का सवाल है आप लोगों का, ठीक है। इसी तरह आपका अंक जुटते रहेगा और एक ना एक दिन आप 70 में 70 आप मार्क्स लाएंगे, ठीक है। 2 महीने में बहुत ही शानदार तरीके से मैं तैयारी कराऊंगा, बस वो चीज़ आप क्वेश्चन देखते रहेंगे तो एक क्वेश्चन आपको बचने वाला नहीं है, ठीक है। देखिए प्रश्न नंबर दूसरा आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जल संरक्षण क्या है, विस्तार पूर्वक समझाइए। देखिए अति लघु उत्तरीय के वेरी टॉप के क्वेश्चन यह सब है कि जल संरक्षण क्या है, विस्तार पूर्वक समझाइए। तो देखिए उत्तर में आप लोग क्या लिखेंगे कि जल संरक्षण या संग्रहण का अर्थ वह स्थानीय क्षेत्र जहां वर्षा का जल भूमि पर गिरता है या प्रवाहित होता है में जल का संग्रहण करना है। राजस्थान की परंपरागत जल संग्रह पद्धति खादीन है। जल को संग्रहित करके सिंचाई तथा भूमि का जल स्तर बढ़ाने हेतु प्रयोग किया जाता है तथा रोजमर्रा की जल आवश्यकताओं को पूर्ण करने में किया जाता है। तो स्टूडेंट इस प्रकार जल संरक्षण क्या है इस तरह आप दर्शा सकते हैं विस्तार पूर्वक, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को तैयार करके आपको जाना है एग्जाम में। चलिए स्टूडेंट पहला और प्रश्न नंबर दूसरा अगर क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, नो डाउट होगा, तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर, उसे देखेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे।
चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रदूषण क्या है, इसके विभिन्न प्रकारों के नाम लिखिए। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि प्रदूषण क्या है, इसके विभिन्न प्रकारों के नाम लिखिए। तो स्टूडेंट आप उत्तर में लिखेंगे कि पर्यावरण में उपस्थित वह अवांछित या हानिकारक तत्व जो सजीवों पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से दुष्प्रभाव डालते हैं प्रदूषक कहलाते हैं, तथा पर्यावरण में इन प्रदूषकों के कारण उत्पन्न दुष्परिणामों के प्रदूषण कहते हैं। प्रदूषण के विभिन्न प्रकार जैसे आपका जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और वायु प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण, यह प्रदूषण के प्रकार होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार देखिए पूछा था प्रदूषण क्या है, इनके विभिन्न प्रकारों के नाम लिखिए, तो आपने प्रदूषण भी बता दिया और विभिन्न प्रकार का नाम भी लिख दिया। इस तरह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखा जाता है जो कि आपको एग्जामिनर अच्छा नंबर देगा। इसको थोड़ा हाईलाइट कर दीजिएगा ब्लैक पेन से लिखकर, ठीक है, उनके नामों को। चलिए इस तरह प्रश्न नंबर तीसरा आपको क्लियर हो गया होगा, हम जानते उम्मीद करते याद भी कर लिए होंगे और नहीं तो पहले से याद भी रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। प्रश्न नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं। प्रश्न नंबर चौथा देखिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि वन्य प्राणियों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। वन्य प्राणियों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना आप लोगों को, ठीक है। देखिए उत्तर में कैसे लिखेंगे वन्य प्राणियों पे आप, तो लिखेंगे कि वन वन्य जीवों को आश्रम प्रदान करते हैं जिनका व्यापारिक लाभ के लिए अवैध शिकार किया जाता है। वन्य जीवों को उनकी त्वचा जैसे चमड़े, दांत, फर, पंख, शल्क आदि के लिए मारा जा रहा है। इनका उपयोग अनेक उत्पादों के व्यापारिक उत्पादन में किया जाता है। इस कारण खाद्य श्रृंखलाएं प्रभावित होती हैं तथा परितंत्र का पर्यावरणीय संतुलन बिगड़ जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप दर्शाएंगे आप कि वन्य प्राणियों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है तो आप इस प्रकार लिखेंगे, ठीक है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने सिंपल शब्दों में लिखा है ताकि आप बहुत ही आसानी से याद कर पाएंगे इसको, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर चौथा आपको क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। उम्मीद करता हूँ कि आपने नोट भी कर लिया होगा। नोट कॉपी बना लीजिए, उसमें जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराया जा रहा है उसको नोट कीजिए और याद कीजिए, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर चौथा क्लियर हो गया, प्रश्न नंबर पाँचवें की ओर बढ़ चलते हैं। देखिए स्टूडेंट प्रश्न नंबर पाँचवा आ गया आपकी स्क्रीन पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आप प्रश्न नंबर पाँचवा क्या कह रहा है आपसे, देखिए उसे सोचने और समझने की कोशिश करते हैं। कह रहा है कि ऐसे दो बांधों के नाम बताइए जो लोगों के विरोध का सामना कर रहे हैं। हमको ऐसे दो बांधों का नाम बता दीजिए आप कि जो लोगों के विरोध का सामना कर रहे हैं। तो उत्तर में एक पहला आप लिखेंगे गंगा नदी पर टिहरी बांध और नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध। यह जो दो बांध हैं वो लोगों के विरोध का सामना करते हैं, ठीक है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे नोट कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। गंगा नदी पर कौन? टिहरी बांध, और नर्मदा नदी पर कौन? सरदार सरोवर बांध, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पाँच अगर क्लियर हो गया तो प्रश्न नंबर छठवें के ऊपर चलते हैं। प्रश्न नंबर छठवां आपसे ये पूछ रहा है कि, कि दो अजैव निम्नीकरणीय अपशिष्टों के नाम लिखिए। तो दो अजैव निम्नीकरणीय अपशिष्टों के नाम लिखना है तो पहला प्लास्टिक लिख देंगे, ठीक है, और दूसरा आप लिख देंगे कांच की वस्तुएं। प्लास्टिक अजैव निम्नीकरणीय वस्तु होती है और कांच की वस्तुएं भी अजैव निम्नीकरणीय वस्तु होती है, ठीक है। तो अब तक मैंने बात किया था आप लोगों से कहा अति लघुत्तरीय प्रश्न, अति लघुत्तरीय प्रश्न में सिर्फ छह क्वेश्चन याद कर लेते हैं, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम इसी के साथ बढ़ेंगे लघुत्तरीय प्रश्न के और लघुत्तरीय प्रश्न जो बताऊंगा उसको भी याद करना आप लोगों को।
चलिए स्टूडेंट देखिए अब लघु उत्तरीय प्रश्न आ गया है और लघु उत्तरीय प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इन जो भी क्वेश्चन बात करूंगा इसको लिख कर याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। लघु उत्तरीय प्रश्न में देखिए आपको पहला प्रश्न याद करना है कि जैव निम्नीकरणीय और गैर जैव निम्नीकरणीय पदार्थों में अंतर कीजिए और उदाहरण भी दीजिए इसका, ठीक है। आपको बताना है कि जैव निम्नीकरण किसे कहते हैं और गैर जैव निम्नीकरण किसे कहते हैं, दोनों लिख देंगे तो दोनों का अंतर स्पष्ट हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। इसको लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। साइंस के लास्ट के दो चैप्टर चौदह पंद्रह उसको एकदम याद कर लेना आप लोगों को पंद्रह नंबर लाना हो तो, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न याद करिए। दूसरा प्रश्न इसको याद करना आप लोगों को कि आपके घर में उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट पदार्थों के नाम लिखिए। आपके अपने ही घर में जो उत्पन्न होते हैं अपशिष्ट पदार्थों के नाम लिखना है और उनके निपटारे के लिए भी क्या कार्रवाई करेंगे कि उसे कि उसको रोका जा सकता है, उसके बचाने के लिए क्या कार्य किया जाएगा वो भी आपको दर्शाना है, ठीक है। प्रश्न नंबर दूसरा में इसे भी लिख कर याद करना है आप लोगों को स्टूडेंट, ठीक है। प्रश्न नंबर दूसरा, प्रश्न नंबर पहला, ये दोनों क्लियर हो गया होगा। प्रश्न नंबर तीसरे की ओर बढ़ चलते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा क्या कह रहा है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नियंत्रित करने के लिए कुछ उपायों को सुझाइए। आपको बताना कि जो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है उसको नियंत्रित रखने के लिए कौन से उपाय होने चाहिए, ये भी आपको दर्शाना है स्टूडेंट, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा भी आपने नोट कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर चौथा स्टूडेंट आपसे कह रहा है कि अपशिष्ट जल का उपयोग करने की कुछ लाभकारी विधियों का सुझाव दीजिए। इसमें बताना है कि जो अपशिष्ट जल का उपयोग किया जाता है उसके लिए कुछ लाभकारी जो विधि है उसका आपको सुझाव बताना है, ठीक है स्टूडेंट। तो क्वेश्चन नंबर चौथा भी आपको तैयार कर लेना है किसी कीमत पे, ठीक है। पंद्रह नंबर बहुत कुछ कहलाता है, ठीक है। पंद्रह नंबर बहुत मायने रखता है, इसलिए इन सारे क्वेश्चनों को आपको नोट करके याद करके जाइए। पंद्रह नंबर नहीं आएगा तो फिर कहिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पाँचवा देखिए कह रहा है कि सम संपोषित विकास की अवधारणा की व्याख्या कीजिए। संपोषित विकास की अवधारणा की व्याख्या कीजिए। तो स्टूडेंट इन पांचों क्वेश्चन जो मैं आप बताया हूँ लघु उत्तरीय प्रश्न में जो पांच क्वेश्चन में एक बार फिर दिखा देता हूँ, ये लघु उत्तरीय प्रश्न है। पांच क्वेश्चन में दिखाया उन पांचों क्वेश्चन को लिख कर याद कर लेना बहुत भारी नहीं काम है, ठीक है, आसान से याद कर पाएंगे आप, ठीक है। चलिए अगर लघु उत्तरीय प्रश्न आप लोगों को क्लियर हो गया तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न और बढ़ चलते हैं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो बताऊंगा उसको भी आपको याद करके जाना है एग्जाम हॉल में, ठीक है। चलिए अब उसके बारे में देख लेते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए अब आपका दीर्घ लास्ट जो है प्रश्न दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो भी मैं चार यहाँ पे दिया हूँ अगर उसको याद कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट अच्छे मार्क्स आप लाएंगे, ठीक है। देखिए प्रश्न नंबर पहला कि एक संसाधन के रूप में वन का क्या महत्व है। एक संसाधन के रूप में वन का क्या महत्व है, इन प्रश्न को एकदम याद करके आपको जाना एग्जाम में किसी कीमत पे, क्योंकि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जो कि सात नंबर के आते हैं। कितने नंबर के? जो कि सात नंबर के आते हैं, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है कि जल संग्रहण क्या है, इसको किस प्रकार से उपयोग में लाकर मनुष्य को, जंतुओं को तथा वनस्पतियों को लाभ पहुंचा सकते हैं। जल संग्रहण क्या है कि जो हमारे मनुष्य को भी, जंतुओं के भी और वनस्पतियों को लाभ पहुंचा सकते हैं, ठीक है, ये आपको भी बताना है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दूसरा, इसको याद कर लेना आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपसे ये कह रहा है कि पर्यावरण पर कृषि प्रक्रमों के कुछ हानिकारक प्रभाव बताइए। कह रहा है कि पर्यावरण पर कृषि प्रक्रमों के कुछ हानिकारक प्रभाव आपको बताना, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इन क्वेश्चन को याद करके आपको जाना एग्जाम में। चलिए प्रश्न नंबर तीसरा क्लियर हो गया, तो प्रश्न नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं। प्रश्न नंबर चौथा आपसे ये कह रहा है कि उर्वरक उद्योगों के सह उत्पाद क्या है? उर्वरक उद्योगों के सह उत्पाद क्या है, पर्यावरण पर इनका कैसा प्रभाव पड़ेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन प्रश्नों को याद कर लेना आपको स्टूडेंट। देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में मैं टोटल कितना क्वेश्चन, चार क्वेश्चन बात किया हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इन दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को याद कर लीजिएगा। बस अब आपका पूरा जो पर्यावरण का चैप्टर है पूरा मैंने कवर कर दिया है। पंद्रह अंक इसी के बीच आएंगे, एक प्रश्न इधर उधर नहीं जाएगा, बस आपको याद करना है अब, ठीक है। मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिया आप लोगों को, अगर याद करके जाते हैं तो पंद्रह नंबर लाएंगे, नहीं याद करके जाएंगे तो एक भी नंबर नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट आप बताइए कमेंट करके वीडियो आपको कैसी लगी है। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और चैनल पे आप नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और लगातार Samrat Academy चैनल पर तैयारी कराई जा रही है, तो प्लेलिस्ट खोलकर हर एक चैप्टर सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज पढ़ाए गए हैं सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो उसको भी आप तैयार करते रहिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।